नमस्कार, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। सामने वीडियो में आप देख रहे हैं कि धनिया की हार्वेस्टिंग हो रही है तो इस वीडियो में मैं आपको आज यही बताऊंगी कि किस तरह से मैंने अपनी छत पर ढेर सारा धनिया ग्रो किया है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को शेयर करें और लाइक भी ज़रूर करें। तो ये देखिए, मैंने ये चौबीस बाई छः इंच के ग्रो बैग में धनिया उगाया है और पालक भी सेम साइज़ के ग्रो बैग में ग्रो किया है। और सुबह का वक्त है और सूरज की धीमी धीमी किरणें पड़ रही हैं धनिए पर। देखिए कितना अच्छा धनिया ग्रो हुआ है ये। ये मैंने जो लोकल मार्केट से बीस रुपए का, पच्चीस का जो पैकेट आता है धनिए का, वही ग्रो किया था, जिसको तोड़ने की ज़रूरत नहीं पड़ती, उसको स्प्लिट करने की ज़रूरत नहीं पड़ती बीज को। अगर आप घर के ही जो किचन में धनिया पड़ा होता है उसी से ग्रो करें तो फिर उसको तोड़ना भी पड़ता है। और ग्रो बैग के अलावा ये देखिए यहाँ पे फ्रेंच बीन्स भी लगी हैं। ग्रो बैग के अलावा ये मैंने कुछ प्लास्टिक के डिब्बे खाली पड़े थे कई साल पुराने, तो उनको भी मैंने कट करके उसमें भी धनिया उगाया है। और ये जो छोटा छोटा आप देख रहे हैं ये है देसी वाला, जो उग चुका है, वो हाइब्रिड है, वो मैंने काफ़ी पहले लगाया था। तो जो छोटा अभी ग्रो हो रहा है वो देसी धनिया है, तो वो भी अभी शुरू हो गया है ग्रो होना। तो आप भी इस तरह के वेस्ट मटेरियल में ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग कर सकते हैं, उनको फेंके ना, उनमें कुछ ना कुछ ग्रो करने की कोशिश ज़रूर करें और मिट्टी का पूरा पूरा उपयोग करें। ये देखिए, ये है नीम का पेड़, ये भी एक खाली जो प्लास्टिक का ड्रम होता है उसमें मैंने खाली जो जगह बची थी वहाँ पे साइड में बिल्कुल मिट्टी खाली पड़ी थी, तो इसलिए मैंने उसका भी उपयोग करने की कोशिश की है। तो ये भी मैंने देसी धनिया ही ग्रो किया है। और देसी वाला जो है वो थोड़ा लंबा चलता है हाइब्रिड के मुकाबले, उसको आपको हार्वेस्टिंग ज़्यादा मिलती है और वो थोड़ा बड़ा, मतलब लेंथ में भी बड़ा होता है। और ये है चीकू का पेड़, और ये भी मैंने प्लास्टिक के ड्रम में लगाया है, तो इसमें भी मैंने साइड में देसी धनिया ही ग्रो किया है। साथ में ये बीट रूट्स हैं थोड़े से। मैंने अपने kitchen garden का फुल टूर वीडियो अपने चैनल पर अपलोड किया है, आप उसे भी चेक कर सकते हैं। ये देखिए यहाँ पे मैं अभी ये भी ग्रो होना शुरू हो गया है थोड़ा थोड़ा सा। ये दो तीन दिन पहले स्टार्ट हुआ जर्मिनेट होना और करीब दस से बारह दिन लग जाते हैं कई बार धनिए को ग्रो होने में। और ये है टूटी हुई किचन सिंक में मेथी, इसकी भी हार्वेस्टिंग हो चुकी है। अगर आप चैनल पर पहली बार आए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को भी शेयर करें, लाइक करें और मुझे भी कमेंट्स में बताएं कि आपने इस बार अपने kitchen garden में क्या-क्या लगाया है और अगर आप बिगिनर हैं तो किस चीज़ को लगाने की तैयारी में हैं इस बार। उम्मीद करती हूँ कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो देखने के लिए बहुत-बहुत धन्यवाद।